दूसरों पर अगर विजय पाना है तो सबसे पहले खुद से जीतना होगा समझ जाएं आना संकेत है कि तू सही माई पर चल रहा है क्योंकि कठनाया हमें मजबूत ताकतवर बनाती है अगर आप वक्त की कदर करना सीख गए तो समझ लेना आपने जीवन ची आदी मुश्किलों को आपने समाप्त कर लिया है जीवन का अगर हर दाओ चितना है तो बल से जादा बुद्धी का उप्योग करें क्योंकि बल लड़ना सिखाता है और बुद्धी हमेशा जीतना उमीद रखने वाले इंसान लाख बार हारने के बाद भी नहीं हारते विश्वास और चिंतन आपको हर मन चाही चीज दिला सकी है जैसे गुसा हमारी अकल को खा जाता है वैसे ही आहंकार हमारे मन को खा जाता है इसी प्रकार प्राशित हमारे पाप को खा जाता है लालच हमारे इमान को खा जाता है उसी प्रकार चिंता हमारी आशु को खा जाती है और रिश्वत इंसान को खा जाता है ठंड में हाथ काम नहीं कबते और खमंड में दिमाग काम नहीं करता गहरी बाते समझने के लिए गहरा होना जरूरी है और गहरा वही हो सकता है जिसने गहरी चोटे खाए है सीख नहीं पा रहा हूं मीठे जूत बोलने का हुनर कड़वे सचने हमसे ना जाने कितने लोग छीए जिनने आपको गलत ही समझना है वो लोग आपके मौन का भी गलत अर्थ निकाल लेगी अंधेरे में मुणबती और मुसीबतों में उमीरे बहुत कम आती है आंधी जिन्दगी गुजार दी हमने पढ़ते पढ़ते और सिखा क्या एक दूसरों पोलुच्या दिखाना जिन्दगी की हर तपिश में मुस्कुरा कर छे लिए धूब कितनी भी हो तेज हो समंदर सुखाना ही करते मैंने पूछ लिया जिन्दगी से क्यों इतना दर्द दिया वो हसी और बोली मैं तो तुझे जीना सिखा रही थी जिस चीज की जरूरत है वह चीज आप खरीदोगे एक दिन जिस चीज की आपको जरूरत है वह चीज आपको बेचनी पड़ेगी यह दुनिया है जनाव यहां मिट्टी में मिलाने के लिए लोग कंदों पर उठा लेते हैं किसी को भी कमजोर मत समझना क्योंकि तकदीर को बदलने में वक्त नहीं लगता लोगों को हमेशा खुश से रहना चाहिए क्योंकि परिशान होने से कल की मुस्किल दूर नहीं होती बल्कि आज का सुकून भी चला जाता है आपकी नजायज कमाई का लाव कोई भी उठा सकता है पर आपके नजायज करमों का फल आपको खुद ही भुगतना पड़ता है पैर को लगने वाली चोट सभल कर चलना सिखाती है और मन को लगने वाली चोट समझदारी से जीना सिखाती है आज का इंसान सची बाते दिल पर नहीं लेता और जूटी दिमाग पे ले लेता है जरूरत से ज़्यादा अच्छे बनोगे तो जरूरत से ज़्यादा इस्तिमाल किये जाओगे किसी से सिर्फ इतना ही नाराज होना कि उसी आपकी कमी का एहसास हो जाए लेकिन कभी इतना भी नाराज मत होना कि वो आपको याद किये बिना ही जीना सेख जाए जिन्दगी में किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहार है और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है वो लोग अकसर बदर जाते हैं जिनें हम हद से जादा वक्त और इज़द देने लगते हैं नसीहत वस सचाई है जिसे हम सब कौर से नहीं सुनते और तारीफ वधोका है जिसे हम पूरे ध्यान से सुनते हैं मुझे हसी आती है उन लोगों पर जो बाहर से मेरे साथ होते हैं और अंदर से मेरे खिलाव